हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर Kaynes Technology IPO की लिस्टिंग डे strategy के बारे में। दोस्तों कल Kaynes Technology IPO की लिस्टिंग होने वाली है, तो इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि कल कितने पर लिस्ट होगा, अगर लिस्ट कितने पर होगा, कितना प्रॉफिट का अनुमान है, ये सब दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे। बेहद ज़रूरी हो जाता है दोस्तों इस वीडियो में केन्स के बारे में बात करना, लिस्टिंग में हर एक एस्पेक्ट को, क्योंकि आज जिस प्रकार से लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली है आर्चीन की, डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो यहाँ पर क्वेश्चंस होंगे आपके दिमाग में कि कल क्या यहाँ पर भी हमको कोई शॉक लग सकता है, कैसे, ये सब आपको वीडियो के अंदर पूरा पता चलेगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स अगर आप पहली बार चैनल से जुड़े हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों Kaynes Technology ये आईपीओ का प्राइस बैंड करीबन 587 रुपीज़ का है, जिनको ही मिला है 587 रुपीज़ के भाव पे मिलेगा और कुल मिला के आपके पास शेयर जो आएंगे वो है 25। अब दोस्तों वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको एक ही बात कही थी कि क्या आपको शौक लग सकता है आर्चीन के जैसे, क्यों? देखिए हुआ क्या, बहुत चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। किसी को भी आज एक्सपेक्टेशंस नहीं थी कि आर्चीन इतना ख़राब करेगा। आप किसी से भी अगर पूछ लेंगे तो वो यही कहता कि पाँच सौ रुपये से ऊपर खुलेगा। एंड डेफिनेटली कल मेरा व्यू भी यही था कि 500 प्लस ऊपर की लिस्टिंग होनी चाहिए उस आईपीओ की, बट ऐसा नहीं हुआ। वो आईपीओ लिस्ट हो गया 450 पे, जहाँ लग रहा था कि ऑलमोस्ट 30% तक मिलेंगे, वहाँ पे मिले कितने, ओनली 10%। तो इससे बहुत सारे क्वेश्चन देखिए राइज हो गए कि क्या हो गया ये आईपीओ को, इतना नीचे लिस्टिंग क्यों हो गया। तो डेफिनेटली ये चीज़ें हैं। अब ग्रे मार्केट की अगर एक बार बात करें Kaynes Technology के अंदर, Kaynes Technology की ग्रे मार्केट ग्रे मार्केट पर अगर आप नजर डालेंगे तो आज कितनी हो गई है, 155 रुपीज़। कल कितनी थी? कल ऑलमोस्ट 200 रुपीज़ के अबाव जा रही थी ग्रे मार्केट। आज कितना हो गया है, 26% के आसपास दिखा रहा है मुनाफा। कल दिखा रहा था 38% के आसपास। सो, एक दिन में आप देखिए 12% ग्रे मार्केट क्यों गिर गई, या फिर कहूँ मैं आज ग्रे मार्केट क्यों गिरी, जस्ट बिकॉज यहाँ पर जो लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली आर्चीन की। सी एक लिस्टिंग अगर ख़राब हो जाती है ना तो उसका इम्पैक्ट सब पे आपको आता हुआ देखने को मिलता है। और आज ये लिस्टिंग जो ख़राब होती हुई देखने को मिली, इसका पूरा इम्पैक्ट Kaynes Technology की आईपीओ पर पड़ गया। ऐसा नहीं है कि देखिए Kaynes Technology कल ख़राब कर जाएगा, बट ये है कि देखिए कुछ ना कुछ तो दिक्कतें आई है। जैसे ग्लोबल हेल्थ के कारण सबका माहौल चेंज हो गया था, बट आज आर्चीन के कारण डेफिनेटली थोड़ा सा वापस से आपको जो माहौल है वो Kaynes Technology का ख़राब होता हुआ देखने को मिल गया। बट हम हर एस्पेक्ट में बात करेंगे। सी आज का पीछे का आज के रीज़न अगर आप ढूंढेंगे तो वो definitely one of the first few most important aspect हम कह सकते हैं मार्केट है। मार्केट के अंदर इतनी तेज़ गिरावट आप कह सकते हैं, तेज़ गिरावट इन द सेंस की 150 पॉइंट्स के आसपास ही बाज़ार लगातार आपको झूलता रहा, तो उसके कारण भी एक मूड माहौल ख़राब बन चुका था, जिसके कारण कह सकते हैं कि प्रोबेबली लिस्टिंग ख़राब हुई। बट 20% जाना ये अपने आप में थोड़ी सी ताजुब वाली बात है जो डेफिनेटली नज़र आई। अब समझिए यहाँ पे लिस्टिंग कितने पे हो सकती है।
तो देखिए कल कितने पर लिस्टिंग हो सकती है। सबसे पहले तो अगर आप ग्रे मार्केट को एक एस्टिमेट लेके चलते हैं, सी ग्रे मार्केट करेंटली जो आईपीओ का चल रहा है वो चल रहा है अराउंड 155, तो हम इसको 150 ले लेते हैं। इसका मतलब क्या है कि दोस्तों जो लिस्टिंग है ग्रे मार्केट के हिसाब से वो दोस्तों यहाँ पर कल हो सकती है अराउंड 737, यानी प्रॉफिट कितना हो सकता है? प्रॉफिट दोस्तों हो सकता है इसके मुताबिक 150 है आपके पास ग्रे मार्केट 25 शेयर है, यानी आपको करीबन तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये के आसपास का मुनाफा दिखा रहा है। तो ये एक अप्रॉक्स लिस्टिंग बैठती है अकॉर्डिंग टू ग्रे मार्केट सात सौ सैंतीस रुपये। बट ये बात ध्यान रखिएगा, ग्रे मार्केट आज भी आपको देखिए गलत साबित होता हुआ देखने को मिला, तो ये नहीं कि ग्रे मार्केट हर बार सही भी साबित होगा, ऐसा नहीं कि हर बार गलत ही साबित होता है, बट ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि हर बार आपको हर एस्पेक्ट को लेके चलना पड़ेगा। अब आज पता नहीं देखिए मार्केट किस प्रकार से आपको करता हुआ नजर आएगा यूएस का, तो एक एस्टिमेट जो मेरा है, मेरा एस्टिमेट ये है मानना जो कल आपको लिस्टिंग पे दिखेगा कि आईपीओ जो है वो दोस्तों कल लिस्ट होगा अराउंड 690 से लगाकर 750 के बीच में। अब रेंज बहुत बड़ी है, अब रेंज बड़ी होने के पीछे का रीज़न क्या है कि जो देखिए मार्केट के सेंटीमेंट है बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है, न्यूट्रल है अभी भी, बहुत ज़्यादा नेगेटिव भी नहीं है, बट न्यूट्रल में भी देखिए ये एस्पेक्ट बैठ सकता है। मतलब आज आप देखिए 30% जब लिस्टिंग का अनुमान दिख रहा था तो 10% हुई। ऐसा नहीं कह रहा कि देखिए आर्चिन जिस प्रकार से हुआ वैसे का वैसा ही होगा, बट अब क्योंकि एक रेंज आपको लेके चलनी पड़ेगी कि हाँ ये रेंज हो सकती है। 690 से 750 में क्यों कह रहा हूँ, 700 भी कह सकता था मैं, बट ये है कि थोड़ी सी रेंज 50-60 रुपए की अब लंबी लेके चलनी पड़ेगी क्योंकि प्राइस पॉइंट भी बड़ा है, ठीक है। 587 रुपीज़ का स्टॉक था ये, तो अपना आप में आपको देखना पड़ेगा। यानी 690 से 750 के बीच में ये लिस्टिंग होगी। अगर 690 से नीचे होती है तो आप मान के चलिए ख़राब लिस्टिंग है, कोई खास अच्छी लिस्टिंग नहीं है। और 750 के अगर ऊपर हो गई तो आप मान के चलिए ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। साढ़े सात सौ रुपये के ऊपर लिस्टिंग का मतलब ये है कि देखिए बहुत बढ़िया लिस्टिंग हो गई, सबको अच्छा मुनाफा मिल जाएगा। 690 में ऐसा नहीं कि मुनाफा नहीं मिलेगा, बट ये है कि हाँ 750 में तो बहुत बढ़िया हो जाएगा, ऑलमोस्ट 4000 के करीब। तो प्रॉफिट के चांसेस यही है कि हाँ प्रॉफिट होगा तो ज़रूर, इसमें कोई डाउट नहीं है, ऐसा नहीं कि नेगेटिव लिस्टिंग होने वाली है, बट ये है कि प्रॉफिट आपको कल यहाँ पर मान के चलिए एक हज़ार दो सौ रुपये से लाकर चार हज़ार रुपये तक का होता हुआ देखने को मिलेगा। 4000 प्लस हो गया तब तो बहुत बढ़िया है, बट बारह सौ रुपये तक का मुनाफा होने के चांसेस ज़्यादा है। मतलब बारह सौ तो कम से कम होना चाहिए, वो चार हज़ार के बीच तक होते हुए देखने को मिलेंगे। देखिए ये मेरा लिस्टिंग एस्टिमेट है, डेफिनेटली मैं गलत भी हो सकता हूँ, मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि एग्जैक्ट इसी प्रकार से होगा, बट ये है कि अगर आप ट्रेंड फॉलो करेंगे तो ये सिंपल है कि हाँ इसी प्रकार के आसपास लिस्टिंग होनी चाहिए।
क्योंकि आज जो ग्रे मार्केट में एक ड्रास्टिकली गिरावट आई है, हमने उसको भी देखिए हर चीज़ को फैक्टर कर लिया है। बिकॉज कल तक ग्रे मार्केट दो सौ तीस रुपये थी, आज डेढ़ सौ रुपये जो दिख रही है वो दो सौ तीस रुपये थी, यानी अस्सी रुपये तो ग्रे मार्केट ऑलरेडी आपको डाउन होते हुए देखने को मिल गई है। तो अस्सी रुपये तो हमने वैसे ही फैक्टर इन कर लिया। अब इतनी इससे ज़्यादा ख़राब लिस्टिंग के अनु-, अनुमान नहीं लगा सकते हम, ये बात भी सही है। इसी प्रकार की लिस्टिंग होनी चाहिए। क्या कोई यहाँ पर होल्ड करके चल सकता है? तो देखिए कंपनी बढ़िया है, केन्स टेक्नोलॉजी, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो अगर सबसे पहले तो आपको यही कहूँगा कि अगर आपके पास आईपीओ आए तो आप बिल्कुल कंपनी को पढ़िए, समझिए, आप भी आपके पास टाइम है, देखिए कि कंपनी के लॉन्ग टर्म एस्पेक्ट क्या है। अगर आपका सिर्फ लिस्टिंग व्यू के, लिस्टिंग व्यू है आपका, अगर आपने सिर्फ आईपीओ को पैसा आप इसे लगाते हैं कि लिस्टिंग गेन मिल जाए तो फिर डेफिनेटली वो बात अलग है। फिर आपको अपना स्टॉप लॉस पता होना चाहिए, पाँच परसेंट दस परसेंट जो भी आप स्टॉप लॉस लेके चलते हैं। लेकिन अगर आपने व्यू लॉन्ग टर्म के हिसाब से लगाया तो बिल्कुल आप कंपनी को पढ़िए वापस से कि किस प्रकार की है, क्या वैल्यूएशन सही बैठते हैं, क्या लॉन्ग टर्म में ग्रोथ की कैपेबिलिटी है इस कंपनी के अंदर, फिर डेफिनेटली यहाँ पे आप कोई भी डिसीजन लीजिए। मेरी तो मानना यही रहता है कि देखिए लिस्टिंग गेन अगर हो जाए तो ठीक है, लगाया अगर आपने उसी अनुमान से तो फिर बेच के भी निकल जाने में मेरे कोई दिक्कत वाली बात मुझे लगती नहीं है। लॉन्ग टर्म पे हमेशा यही कहूँगा कि दूसरों का व्यू जानने से अच्छा आप अपना खुद का व्यू बनाइए, ताकि आप भी डेफिनेटली उसमें आपको पता रहेगा कि हाँ क्या कंपनी के एस्पेक्ट्स है। मैं आपको यही कहूँगा। दूसरी बात, क्या कोई नया बाइंग कर सकता है? तो डेफिनेटली अवॉइड अवॉइड अभी कोई आपको यहाँ पे नई बाइंग की आ, मैं साफ-साफ सलाह नहीं दूंगा। उसके पीछे का रीज़न क्या है, देखिए मार्केट में भी थोड़ी सी अभी, अभी आपको उथल-पुथल देखने को मिल रही है। एंड डेफिनेटली अगर कोई फेड की आ, जो भी बैठक होगी उसका कुछ अलग आ, विपरीत या फिर आप कह सकते हो ऑपोजिट मार्केट पे आ गया रिएक्शन, तो यहाँ से और गिर जाए, तो इसलिए अवॉइड करने की सलाह है। अदरवाइज वापस से वो लोग बिल्कुल पढ़िए कंपनी को जो लोग लेने के बारे में सोचते हैं, डेफिनेटली अपना व्यू आप चेंज कर सकते हैं। ये मेरा व्यू है, मुझे ये लगता है कि इस प्रकार से ही चलना चाहिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो आपको बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना। Thank you friends for watching this video.